Hi everyone, welcome back to my channel Helpi Neha. मेरा नाम नेहा है। आपने अक्सर देखा होगा कि रात में बच्चों को सोने के समय पैरों में दर्द होता है या बच्चे सोने के समय पैर को पटकते हैं दर्द की वजह से। तो कई लोगों का कहना है कि ये जो दर्द होता है बच्चों में ग्रोथ के पीरियड में जब उनकी ग्रोथ हो रही होती है उस समय ये दर्द ज़्यादा होता है क्योंकि उनकी मांसपेशियों का विकास होता है। तो इस तरह के दर्द को जो अक्सर बच्चों के रात में पैरों में दर्द होता है इसको हम growing pain भी कहते हैं। तो क्या वाकई ये दर्द बच्चों की एज से रिलेटेड है या उनके ग्रोथ से या उनके डेवलपमेंट से रिलेटेड है? तो आज के वीडियो में जानेंगे growing pain की वजह क्या है, उसके रीजंस क्या हैं और उसको कैसे सही करें और घर पे हम उनको कैसे सही कर सकते हैं। तो अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आ रहा है तो प्लीज़ लाइक करिए एंड सब्सक्राइब करिए और प्लीज़ कमेंट में शेयर करके मुझे ज़रूर बताइए। Let's start the video. Growing pain या बच्चों की टांगों के दर्द की जो कंप्लेन बच्चे करते हैं, ये जैसे जैसे दिन ढलता है यानी कि शाम से रात की जब होता है तो ये दर्द ज़्यादा तेज़ हो जाता है। और इस दर्द का जो हमारे डॉक्टर्स और रिसर्च का कहना है कि इस दर्द का कोई भी बच्चों की ग्रोथ से रिलेशन नहीं होता है या ऐसा कोई भी लिंक नहीं पाया गया है, बल्कि इसके कई और रीजंस हो सकते हैं। सबसे बड़ा रीज़न ये है कि बच्चों के पैर, टांगों की मसल्स का बहुत ज़्यादा एक्टिव होना, क्योंकि बच्चे होते हैं बहुत ही एक्टिव होते हैं, दिन भर कूदते फांदते रहते हैं, दिन भर खेलते रहते हैं, तो उसकी वजह से उनकी मांसपेशियों में जो मसल्स होते हैं उनमें खिंचाव होता है, जिस वजह से ये दर्द होने लगता है। जैसे कि सपोज़ आपने बच्चे को पार्क में भेजा एक घंटे के लिए, तो आपने सोचा कि एक घंटे में क्या दर्द होगा, लेकिन एक उस एक घंटे में बच्चे ने किस तरह की एक्टिविटी करी है, कितने टाइम बाद वो खेल खेला है, कौन सा कौन सा गेम खेला है, हो सकता है उछल कूद करके खेला हो बेड पे, और घर पे भी अगर है तो बेड पे उछल कूद करी हो, ज़्यादा खेला हो, तो उस वजह से उनकी टांगों की जो मसल्स होती हैं उनमें खिंचाव होता है। तो इस तरह की एक्टिविटी से बच्चों के पैरों में दर्द हो सकता है। इसके अलावा एक दूसरा रीज़न ये है कि बच्चों की बॉडी में विटामिन डी की कमी हो सकती है, उससे भी जो होता है, जो प्रॉपर विटामिन डी जब हड्डियों में नहीं होता है तो उससे भी दर्द हो सकता है। इसके अलावा एक और रीज़न है जिसे जैसे कि हाइड्रेशन की कमी या पानी की कमी से भी ये दर्द होना हो सकता है। लेकिन जो लास्ट के दो रीज़न है वो इतने कॉमन नहीं हैं। जो पहला रीज़न है वो बहुत ही कॉमन है, जो बच्चों का ज़्यादा खेल खेलना है, बच्चों का बहुत ज़्यादा एक्टिव होना। कोई ज़रूरी नहीं है कि ये जो पेन है बच्चों में हमेशा ही हो या मतलब हर दिन हो, लेकिन बच्चों में वीक में दो या तीन बार ये हो भी सकता है। तो आप जानते हैं कि वो कौन सी होम रेमेडीज़ हैं या कौन से ऐसे घरेलू उपाय हैं जिससे आप बच्चों की टांगों के दर्द को सही कर सकते हो और बच्चों को आराम मिल सकता है। सबसे पहला टिप है कि बच्चों की टांगों में मसाज करना। अगर बच्चों को बहुत ज़्यादा पेन होता है तो रात में सोने से पहले उनको हल्के गुनगुने तेल से मसाज ज़रूर करें, जिससे कि बच्चों को डेफिनेटली बहुत ही ज़्यादा आराम मिलेगा।
इसके अलावा मेरा नेक्स्ट होम रेमेडी है कि बच्चों के टांगों में वार्म क्लोथ या हीटिंग पैड से आप सेकाई कर सकते हो, उनके पैरों को सेक सकते हो, तो उससे भी बच्चों को काफ़ी आराम मिलेगा, जिससे कि ब्लड सर्कुलेशन प्रॉपर होगा। अगला पॉइंट है कि बच्चों की मसल्स को स्ट्रेच करना। स्ट्रेच करना, हम जब भी कोई एक्सरसाइज करते हैं या जब भी हम कोई फिजिकल काम करने जाते हैं तो हम अपनी बॉडी को थोड़ा वार्म अप करते हैं। तो इसी तरह से अगर बच्चा खेलने जा रहा है तो अगर पॉसिबल हो, छोटे बच्चों में तो पॉसिबल नहीं होता है, लेकिन थोड़ा अगर बच्चा बड़ा है तो उसकी मसल्स को आप थोड़ा स्ट्रेच करा सकते हो, जिससे कि अगर वो खेले तो उसको एकदम से बॉडी में झटका ना लगे और उसको कोई भी खेलने में दर्द ना हो। इन सारे टिप्स को आजमाने के बाद अगर आपके बच्चे को आराम नहीं मिलता है तो आप प्लीज़ अपने डॉक्टर से कंसल्ट ज़रूर करिए, जिससे कि बच्चों को कभी कभी क्या होता है, बच्चों को बहुत ज़्यादा पैरों में दर्द होता है, इतना दर्द होता है कि वो सोते हैं, सोने के समय बहुत ज़्यादा रोते हैं कि पैर दबाओ, मुझे बहुत पैर, पैरों में दर्द हो रहा है, तो आप उन्हें कोई एस ओ एस मेडिकेशन भी दे सकते हैं जिससे बच्चों को तुरंत रिलीफ मिल जाए। तो इनके बाद भी अगर आपको नहीं आराम मिलता है तो आप अपने डॉक्टर से कंसल्ट करिए, जिससे कि अगर बच्चे की बॉडी में हो सकता है किसी विटामिन या आयरन या मिनरल की कमी हो तो डॉक्टर पूरा कोर्स कराकर बच्चे को दे सके, जिससे कि बच्चे को रिलीफ मिल सके। तो दोस्तों, जो growing pain होता है या जो बच्चों की टांगों में दर्द होता है, इतनी चिंता की बात नहीं है, लेकिन चिंता की बात तब है जब आपको कुछ ऐसे symptoms दिख जाएं जिससे कि आपको लगे कि आ, हो सकता है बच्चे को कुछ ज़्यादा प्रॉब्लम हो। तो आइए जानते हैं वो कौन से ऐसे symptoms हैं। पहला सिम्टम है फीवर। बच्चे को अगर फीवर आ रहा है टांगों के दर्द के साथ तो वो भी एक चिंता वाली बात हो सकती है, आप डॉक्टर को तुरंत कंसल्ट करिए। इसके बाद स्किन रैशेज़ नहीं होना चाहिए, किसी भी जॉइंट में पेन नहीं होना चाहिए, इसके अलावा कहीं भी स्वेलिंग नहीं होनी चाहिए। और बच्चे को कभी-कभी जब बहुत ज़्यादा दर्द है तो उसको लंगड़ा कर नहीं चलना चाहिए, लिम्प करके नहीं चलना चाहिए, ये भी एक सिम्टम हो सकता है जिससे आपको अपने डॉक्टर के पास जाना चाहिए। और इसके अलावा कोई भी अनयूजुअल बिहेवियर अगर आपको बच्चे में दिखता है तो आपको अपने डॉक्टर से ज़रूर कंसल्ट करना चाहिए, क्योंकि बच्चे हैं उनका ऐसे देखने से समझ में नहीं आता। एक बार आप डॉक्टर को दिखा लेंगे तो आपको प्रॉपर आपको सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी, जिससे कि कोई भी दिक्कत ना हो। तो गाइज़ ये थी मेरी एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन growing pain के बारे में। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लग रहा है तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करिए एंड प्लीज़ सब्सक्राइब करिए और कमेंट में मुझे शेयर करके ज़रूर बताइए कि आपको मेरे वीडियो कैसे लगते हैं। और इसी तरह के वीडियो मैं आपके लिए इन्फॉर्मेटिव वीडियो आपके लिए लेके आती रहूँ। Thank you, bye bye.